नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel dear Guruji पर। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है कि इस टाइम पर भी आपके लिए लगातार जो लाइव टेस्ट है देखने को मिल रहे हैं, तो अभी जितने भी लोग जुड़े हैं सभी लोग कमेंट करके बता दीजिए आप लोग को आवाज़ जो है क्लियर आ रही है या नहीं आ रही है। उसके बाद हम लोग टेस्ट को स्टार्ट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। I hope आप सभी को आवाज़ आ रही होगी। तो पहला क्वेश्चन हिंदी का, ये बहुत ही आसान सा है, सबको पता होगा इसका जवाब क्योंकि कई बार करवाया जा चुका है। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, आप लोग जवाब देते हुए चलिएगा। तो याद रखिएगा दोस्तों, हिंदी दिवस जो है चौदह सितंबर को मनाया जाता है। दोस्तों चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास से मनाया जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है कि आधुनिक भारतीय भाषा अवधी का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है? अवधि के बारे में पूछा जा रहा है। तो याद रखिए दोस्तों, जो अवधि भाषा है इसका विकास हुआ है अर्धमागधी अपभ्रंश से। किससे भैया? अर्धमागधी अपभ्रंश से हुआ है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ध्यान से देखिए, कह रहा है कि निम्नलिखित में से ऊष्म व्यंजन कौन कौन से हैं। यहाँ पर आप सभी से ऊष्म व्यंजन के बारे में पूछा गया है। तो याद रखिएगा दोस्तों, यहाँ पर या रा लावा ये आपके अंतःस्थ हैं, छात्री ज्ञा, छात्री ज्ञा ये आपके क्या हैं, ये आपके संयुक्त व्यंजन हैं। लेकिन इन चारों की बात करते हैं, शा सा सा और हा ये आपके ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है निष्कपट का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? निष्कपट, तो याद रखिए दोस्तों निष्कपट का संधि विच्छेद आपका हो जाता है निहि प्लस कपट। जितने भी साथी यहाँ पर जुड़े हुए हैं सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। निहि प्लस कपट जो होता है निष्कपट का संधि विच्छेद होता है। और यहाँ पर देखिए विसर्ग लग गया, इसलिए आपका कौन सा संधि हो जाएगा? विसर्ग संधि हो जाएगा। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, उल्लास में कौन सी संधि है? देखिए उल्लास का पहले हम लोग संधि विच्छेद करेंगे, फिर हम लोग को वहाँ पर संधि देखने को मिलेगी। तो उल्लास का जो संधि विच्छेद होता है वो उत, यानी कि यहाँ पर देखिए हलंत लग गया और व्यंजन है, और प्लस आपका होता है लास, तो उत प्लस लास मिलकर बनता है आपका उल्लास, यानी कि व्यंजन लग गया तो आपका कौन संधि हो जाएगी दोस्तों? व्यंजन संधि हो जाएगी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः पर आते हैं। देखिए कह रहा है कि निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है। अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है। तो याद रखिए दोस्तों यहाँ पर अध्ययन बिल्कुल सही लिखा है। अंताक्षरी, भाई अंताक्षरी नहीं होता है, ध्यान से समझिएगा, अंत्याक्षरी होता है। आ आधा ना आधा ता, फिर या पे आ का मात्रा या होता है तो अंत्या होता है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर जितने भी लोग ऑप्शन नंबर सी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है? सात नंबर क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि शुद्ध वर्तनी वाले शब्द को चुनना है आप सभी को। यहाँ भी फटाफट सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। यहाँ पर शुद्ध वर्तनी वाला शब्द जो है कौन सा हो जाएगा? ईर्षा है भैया, ईर्षा नहीं होता है, ईर्ष्या होता है। वाष्प में खट्टी सा होता है, पूज्य में बड़ा ऊ होता है, तो ये तीनों तो गलत हो जाएंगे। बचा क्या? नुपुर। तो यहाँ पर बिल्कुल सही बात है सर, जो नुपुर दिया गया है ये बिल्कुल शुद्ध वर्तनी है, तो ऑप्शन नंबर जो इसका डी है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपका करंट अफेयर का भी टेस्ट होगा, तो जैसे ही वीडियो खत्म होगा उसके जस्ट बाद करंट अफेयर टेस्ट स्टार्ट होगा। तो नीचे लिंक दिया गया है, उस पर क्लिक करके आप लोग करंट अफेयर टेस्ट में जरूर पहुंच जाइएगा। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए क्या कह रहा है कि हर्ष, विषाद, विस्मय, घृणा, आदि भावों को व्यक्त करने के लिए किस विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? ध्यान समझिएगा, हर्ष, विषाद, विस्मय, घृणा। सिंपल सा क्वेश्चन, सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे तो याद रखिएगा विस्मय आदि बोधक, बिल्कुल सही बात है। एक्सक्लेमेशन मार्क इस तरह से आपका कुछ होता है और इसी मार्क का यूज करते हैं हर्ष, विषाद, विस्मय, घृणा आदि भाव को व्यक्त करने के लिए। क्वेश्चन नंबर नौ देखिए कह रहा है कि जिस शब्द से किसी एक व्यक्ति या वस्तु का बोध हो उसे कहा जाता है। जिस शब्द से किसी एक व्यक्ति या वस्तु का बोध हो उसे क्या कहा जाता है? तो याद रखिए दोस्तों, उसे सिंपल सा कहा जाएगा व्यक्तिवाचक संज्ञा। ठीक है, व्यक्तिवाचक संज्ञा जैसे आपका गंगा हो गया, राम हो गया, श्याम हो गया, आगरा हो गया, मतलब किसी व्यक्ति का हो या वस्तु का हो, किसी का भी बोध हो तो यहाँ पर क्या होता है, व्यक्तिवाचक संज्ञा होता है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि दूध में कौन सी संज्ञा है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है भाई, दूध में आप सभी को बताना है कौन सी संज्ञा है। तो याद रखिए दोस्तों, दूध की अगर हम लोग बात करते हैं तो दूध में आपका देखिए नापतोल वाली जो वस्तुएं होती है वहाँ पर हमेशा द्रव्यवाचक ही संज्ञा होता है। तो यहाँ पर जितने भी साथी द्रव्यवाचक जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि जो शब्द विशेषण की विशेषता बताता है उसे क्या कहते हैं। अब देखो जो शब्द विशेषण की भी विशेषता बताए उसे क्या कहेंगे। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। तो याद रखिएगा विशेषण की विशेषता बताने वाले को प्राविशेषण कहते हैं। ठीक है, क्रिया की विशेषता बताने वाले को क्रिया विशेषण कहते हैं और संज्ञा की विशेषता बताने वाले को विशेषण कहते हैं। ये चीज़ें याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। एग्जाम्पल देता हूँ, क्षत्रिय बड़े साहसी होते हैं। देखो क्षत्रिय साहसी होते हैं, साहसी विशेषता हो गया, लेकिन उसके बारे में बोल रहे हैं कि वो बड़े साहसी होते हैं, तो बड़े आपका क्या हो जाएगा, प्राविशेषण हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है, पुल्लिंग शब्द का चयन करना है। इन चारों ऑप्शनों में पुरुषलिंग आप सभी को बताना है कौन सा हो जाएगा बारह नंबर क्वेश्चन में। तो याद रखिए दोस्तों, याचना, संस्था, सेना और प्रवेश में आपका जो करेक्ट आंसर है क्या हो जाएगा। जितने भी लोग जुड़े हैं सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे, वीडियो को लाइक करते हुए चलिएगा। तो प्रवेश बिल्कुल सही बात है सर, प्रवेश जो है आपका पुल्लिंग शब्द है, जबकि याचना, सेना, संस्था ये आपके स्त्रीलिंग शब्द के अंतर्गत आते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कृत प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है। जो कृत प्रत्यय है इसका प्रयोग किया जाता है किसके अंत में, बेसिकली आपको ये बताना है। तो याद रखिएगा, फटाफट जवाब देते हुए चले कि ये सारे क्वेश्चन रिपीटेड हैं, कहीं कहीं ना कहीं आपने पढ़ने को मिला होगा मेरे चैनल पे, तो सभी लोग जवाब देते हुए चलिएगा। तो याद रखिएगा कृत प्रत्यय का प्रयोग क्रिया के अंत में होता है। कृत या क्रिया या धातु के अंत में प्रयुक्त होने वाले जो प्रत्यय होते हैं कृत प्रत्यय कहलाते हैं। जैसे जैसे एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, खवैया आपने सुना है, तो खेना एक क्रिया है, उसमें वैया जोड़ दो खवैया, यानी कि यहाँ पर क्री धातु का प्रयोग हुआ है। अगला देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि निम्नलिखित शब्द में से स्त्री प्रत्यय इन का प्रयोग किसमें नहीं हुआ है। देखिए इन का प्रयोग किसमें नहीं हुआ, पढ़ने से पता चल रहा है धोबिन में इन हुआ है, तेलिन में इन हुआ है, बाघिन में इन हुआ है, लेकिन बचा क्या देवरानी, तो देवरानी में आनी प्रत्यय का प्रयोग किया गया है, ना कि इन। तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, कह रहा है संप्रदान कारक का विभक्ति क्या है। संप्रदान कारक की बात हो रही है तो समझिएगा भैया, संप्रदान कारक का जो विभक्ति है वो संप्रदान में होता है के लिए, सॉरी संप्रदान में होता है क्या, आपका के लिए होता है। जी हाँ, बिल्कुल सही बात है। संप्रदान में को के लिए दोनों होता है, संप्रदान को भी होता है और के लिए भी होता है, तो दोनों याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि आप किस प्रकार का सर्वनाम है। आप जो है किस प्रकार का सर्वनाम है, समझिएगा भाई। आप जो है आपके कभी कभी निजवाचक के अंतर्गत भी आता है और कभी कभी आपका पुरुषवाचक के अंतर्गत भी आता है। यहाँ पर देखिए निजवाचक ऑप्शन में है, पुरुषवाचक नहीं है, इसलिए यहाँ पर हम लोग ऑप्शन नंबर ए पर टिक कर देंगे। ठीक है, सिंपल से याद रखिएगा, आप दो तरह से होते हैं। जैसे मैंने बोला शीला अपने कपड़े अपने आप धोती है, यहाँ पर जिस आप का प्रयोग किया गया है वो आपका निजवाचक है। लेकिन अगर मैं बोलूँ आप बहुत अच्छे इंसान हैं, तो यहाँ पर जो आप है ये आपका एक पुरुषवाचक में मध्यम पुरुष का सर्वनाम है। अगला देखिए क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी प्रेरणार्थक क्रिया है। प्रेरणार्थक क्रिया यहाँ पर कौन सी है? प्रेरणार्थक क्रिया जैसे सिंपल से यहाँ पर मैंने बोल दिया लिखना से लिखवाना हो गया है, गरम गरम से गरमाना। यहाँ पर प्रेरणार्थक क्रिया पूछा गया सिंपल सा कौन है, तो जिन क्रियाओं से यह बोध होता है कि कर्ता स्वयं कार्य ना करके किसी दूसरे को कार्य करने के लिए प्रेरित कर रहा है, जैसे लिखवाना, चलाना, लिख, चलना लिखा है। लेकिन देखिए यहाँ पर लिखवाना लिखा है तो ऑप्शन नंबर ए जितने लोग जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अब देखो गरमाना हम खुद काम कर रहे हैं ना, गरमाना मैं इसको गरमा रहा हूँ, मैं चल रहा हूँ, चलना, तो यहाँ पर खुद काम हो रही है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर ए ही करेक्ट होगा। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, आ, वह घर पहुँच गया, इस वाक्य में किस प्रकार की क्रिया का प्रयोग हुआ है? वह घर पहुँच गया, तो सिंपल से याद रखिएगा वह घर पहुँच गया, इस वाक्य में जो पहुँच गया है, पहुँचना और गया, ये दोनों संयुक्त क्रियाएं हैं। जिन जो क्रिया दो या दो से अधिक वस्तुओं के मेल से बनती हैं उसे संयुक्त क्रिया कहते हैं। सिंपल से याद रखिएगा। तो यहाँ पर जितने भी लोग ऑप्शन नंबर डी जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। उन्नीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि गाय का बहुवचन क्या हो जाएगा। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा दोस्तों। जैसे ये गाय जो है ये अकारांत स्त्रीलिंग है, और जितने भी अकारांत स्त्रीलिंग होते हैं उनके शब्दों का अगर बहुवचन बनाना है तो ए कर देना लास्ट में। जैसे गाय का गायें, रात का रातें, बहन का बहनें, सड़क का सहने, सड़क का सड़कें, तो यहाँ पर गायें यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसी तरह बीस नंबर क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि पुस्तक पढ़ी जाती है। फटाफट जवाब देते हुए चलेंगे सर। पुस्तक पढ़ी जाती है, इस वाक्य में किस वाच्य का प्रयोग किया गया है? तो जब भी कर्म की प्रधानता हो, जैसे पुस्तक यहाँ पर क्या भैया कर्म है, कर्म की प्रधानता है तो वहाँ पर कर्मवाच्य होता है। कर्ता की प्रधानता में कृतवाच्य, भाव की प्रधानता में भाववाच्य, बस आपको यही याद रखना है और सिंपल सा है। अगला क्वेश्चन देखो कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तुर्की भाषा का नहीं है। यहाँ पर बताना है सर कौन सा शब्द जो है आपका तुर्की भाषा का शब्द नहीं है। बेगम, बारूद, पैगंबर और चेचक। तो याद रखिए दोस्तों यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा पैगंबर, बिल्कुल सही बात है सर, जो आपका पैगंबर है वो आपका तुर्की भाषा का शब्द नहीं है। अब देखो यहाँ पर सिंपल सा आ गया भैया, पैगंबर अगर आपका तुर्की भाषा का शब्द नहीं है तो किस भाषा का शब्द है ये भी याद होना चाहिए। तो पैगंबर आपका फारसी भाषा का शब्द है, ठीक है। जबकि बेगम, बारूद, चेचक, दरोगा, बीबी, कुली, चाकू ये तुर्की भाषा के अंतर्गत आते हैं। बाईस नंबर क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि उसने मुरारी को मारा था, इस वाक्य में भूतकाल का कौन सा प्रकार है? मारा था, बताइए सर। उसने मुरारी को मारा था यानी कि काम जो है कंप्लीट हो चुका है। तो जब भी काम के पूरे होने का बोध होता है तो वहाँ पर पूर्ण भूतकाल होता है। भूतकाल क्यों? क्योंकि यहाँ पर था है, था वैसे भूतकाल का बोध कराता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तेईस नंबर क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि कुछ किस प्रकार का परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। कुछ के बारे में पूछा गया है कि जो कुछ है वो किस प्रकार का परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। जवाब देते हुए चलेंगे तो याद रखिए जो कुछ है वो आपका न्यूनता बोधक, किसका, किस प्रकार का भाई? न्यूनता बोधक परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। इस प्रकार के बहुत सारे अन्य शब्द हैं जैसे लगभग, थोड़ा, प्रायः, जरा, किंचित, ये आपके इसी के अंतर्गत आते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ए और ए का उच्चार स्थान कौन सा है? ए है और ए है, इसका उच्चार स्थान क्या है? तो याद रखिए दोस्तों जो आपका ए है और ए है ये जो है आपके कैसे उच्चार स्थान है समझिएगा। कंठ और तालु में जीभ के स्पर्श से बोले जाने वाले वर्ड हैं ए और ए, तो इसलिए कंठ और तालु जितने लोग जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। चलिए बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पर कह रहा है कि भर पेट में कौन सा समास है। अब देखो भर पेट की बात हो रही है यहाँ पर, समझिएगा सभी लोग। तो भर पेट का अगर हम लोग समास विग्रह करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा पेट भर, यानी कि यहाँ पर सिंपल सा है, जब पहला पद अव्यय होता है तो वहाँ, और पहला पद प्रधान भी होता है तो वहाँ पर कौन सा समास होता है सर? अव्ययी भाव समास होता है। तो यहाँ पर जितने भी लोग ऑप्शन नंबर ए जवाब दे रहे हैं वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। इसी तरह 26 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि झूठ मत बोलो, इस वाक्य में मत कौन सा निपात है। अब देखो भैया झूठ मत बोलो, तो मत से अगर देखा जाए तो यहाँ पर एक निषेध लगा रहा है, क्या लगा रहा है भाई? निषेध लगा रहा है, तो ये क्या हो जाएगा? निषेध बोधक निपात हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आ रहा है सभी को। इसी तरह क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखिए कह रहा है स्त्रीलिंग शब्द का चयन करना। इन चार ऑप्शन दिए गए हैं, स्वर्ग, दंड, जाति, यवन। आप सभी को यहाँ पर स्त्रीलिंग शब्द बताना है। ध्यान से देख लीजिए, सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। इसके जस्ट बाद करंट अफेयर का टेस्ट होगा, तुरंत बाद होगा, तो आप लोग को नीचे लिंक दिया गया है, क्लिक करके फटाफट करंट अफेयर के टेस्ट पे पहुंच जाना है जैसे ये एंड होगा। तो जाति की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों, जो जाति है वो स्त्रीलिंग है, जबकि स्वर्ग, दंड, यवन ये आपके पुल्लिंग के शब्द के अंतर्गत आते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका अट्ठाईस देखिए कह रहा है, ध्यान से समझिएगा कि निम्नलिखित में से तत्सम शब्द का चयन करना है आप सभी को। तत्सम शब्द का चयन करना है, गहरा, निकृष्ट, तीखा और अटारी। तो यहाँ पर याद रखिएगा दो निकृष्ट है, ऑप्शन नंबर जो इसका बी है निकृष्ट, ये शब्द जो है आपका तत्सम शब्द है। निकृष्ट कैसा भाई? तत्सम शब्द है, जबकि गहरा, तीखा, अटारी ये जो है आपके तद्भव के अंतर्गत आते हैं। और जैसे आपका गहरा दिया गया तो गहरा का जो तत्सम होता है वो आपका गंभीर होता है, तीखा का तीक्ष्ण होता है, अटारी का कई बार बता चुका हूँ अट्टालिका होता है। क्लियर है? उनतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि उन्मेख किस प्रकार का शब्द है। उन्मेख के बारे में पूछा गया है, तो याद रखिए दोस्तों जो उन्मेख है वो आपका एक तद्भव शब्द है। कैसा शब्द है भाई? तद्भव शब्द है, जिसका तत्सम क्या होता है? उन्मेष होता है। उन्मेख आपका एक तद्भव शब्द है जिसका तत्सम जो होता है उन्मेष होता है। कई बार आपका इसका तत्सम पूछा गया आपके एग्जाम में, तो याद रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तीस नंबर क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस शब्द में उप उपसर्ग नहीं लगा है। ठीक है, ये टेस्ट जैसे ही ख़त्म होगा तो आप लोग को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में करंट अफेयर की क्लास का लिंक दिया गया है, तो उस पर क्लिक करके आप लोग को करंट अफेयर की क्लास में पहुंच जाना है, जिससे आपको नोटिफिकेशन जो है मिलती रहे। उस वाली क्लास को आप लोग मिस मत करो। तेरहवीं क्लास होगी, क्योंकि आप लोग अभी तक बहुत सारी क्लास उसकी मिस कर चुके हो करंट अफेयर की, मुझे पता है। तो करंट अफेयर की तेरहवीं क्लास है, मिस मत कीजिएगा, नीचे लिंक दिया गया है। तो उप उपसर्ग जिसमें नहीं लगा है तो याद रखिएगा दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, उत्थान में। उत्थान में देखा जाए तो उप उपसर्ग नहीं लगा हुआ है, जबकि यहाँ पर उत उपसर्ग लगा हुआ है। ठीक है, इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा विथ आंसर की के साथ, तो जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। अब आप लोगों से मिलते हैं हम लोग करंट अफेयर की क्लास में, नीचे लिंक दिया गया है, जल्दी से आप सभी लोग वहाँ पर पहुँच जाइए। जल्द ही आपका जो करंट अफेयर क्लास है वो तुरंत स्टार्ट हो जाएगा, तो फटाफट आप लोग पहुँच जाओ वहाँ पर। अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।